हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू पार्थ शिक्षा दोस्तों आज का जो लेक्चर है जानल एंट्री का हम सात्वा लेक्चर कर रहे हैं और आज के इस लेक्चर में हम जो करने वाले हैं डिसकाउंट का ट्रीटमेंट तो डिसकाउंट हम सबसे पहले समझने की कोशिश करते हैं डिसकाउंट दो तरह का होता है एक होता है आपका ट्रेट डिसकाउंट और दूसरा होता है कैश डिसकाउंट क्या होता है एक होता है आपका ट्रेट डिसकाउंट और दूसरे का नाम ह अपका cash discount ये दोनों discount में क्या अंतर है, ये दोनों discount का मतलब मैं already बता चुका हूं कि trade discount cash discount में क्या होता है फिर दुबारा से बता दे रहा हूं जब मैंने basic accounting terms मैंने बताया थे तो वहाँ पे आपका ये trade discount और cash discount का मतलब मैंने बताया था trade discount क्या होता है ये sale को promote करने के लिए दिया जाता है या जब कोई bulk में यानि बहुत ज़्यादा मातरा में कोई समान खरीदा ये बेचा जाता है जब बेचा जाता है उस समय हम trade discount देते हैं और trade discount में याद रखना profit include होता है मतलब trade discount से एक businessman का कोई घाटा ये फायदा नहीं होता है for example कि अगर मैंने इसको बनाने का 100 रपे खर्चा आया और इसमें मैंने 50 रपे profit जोड दिया 150 रपे आ गया और कोई customer आया बोला कि मैं एक pen नहीं लूँगा मैं ना आक से 100 pen खरीदना चाहता हूँ मैं ना का अच्छा 100 pen खरीदना चाहते हो ठीक है मैं इस पर 10% discount दे दूँगा तो अगर मैं 10% कहता हूँ discount दे दूँगा तो 15 रपे कम तो यानि के 135 रपे के हिसाब से 100 pen के लिए पैसा दे तो है ना तो क्या मतलब यह है कि जब कोई ज्यादा मातरा में बल्क में कोई समान खरीता बेजता है तो उस समय कस्टमर को लुभाने के लिए या फिर नूली बिजनेस से स्टार्ट होता है तो उस समय हम अपने बिजनेस को परमोट करने के लिए हम discount देते हैं उसको कहते है trade discount ठीक है 10 discount की कोई entry नहीं होती है बट cash discount जो होता है वो immediately amount receive करने के लिए ठीक है न यानि कि मैंने किसी को उधार समान बेचा वो बोलता है मैंने किसी को समान बेचा और वो कहता है मैं 10 दिन बाद पैसा देदूँगा कल देदूँगा एक महीने बाद देदूँगा ऐसा कहता है मैंन इमिडेटली payment करने के लिए यानि जतना जल्दी से जल्दी पैसा receive करने के लिए जो discount दिया जाता है वो cash discount होता है मतलब इसके बाद तो अब जो cash discount है यह businessman के लिए loss है क्या है यह businessman के लिए loss है तो यह loss जो है वो दो तरह का हो सकता है at the time of purchase at the time of purchase और दूसरा होगा at the time of sale at the time of sale तो अब देखना है at the time of purchase यानि कि अगर हम purchase है रहा हम खरीदने वाले हैं तो तो हमारे लिए फायदा है क्या ही हमारे लिए benefit है क्या है हमारे लिए income है क्या ही हमारे लिए income है क्योंकि हमने समान खरीदने के सामने वाले ने discount दे देता हमारे लिए फायदा है ना हाँ sir फा और सर समान अगर बेचेंगे तो बेचेंगे तो discount हमको देना पड़ेगा न हाँ सर तो discount हमको देना पड़ेगा तो यह हमारे लिए loss है क्या यह loss बोलो या expense बोलो और debit all expense and loss का नाम आपने सुने है न हाँ सर तो इसका मतलब debit होगा क्या होगा यह debit होगा और debit होगा उसका नाम क होगा discount हमने दिया है तो उसको बोलेंगे discount allowed कमाल आ discount allowed discount receive तो यह discount allowed debit होगा discount receive credit होगा तो इसका मतलब याद रखना जब भी cash discount होगा समान बेचेंगे तो discount allowed debit होगा और जब discount जब हम goods को खरीदेंगे तो discount receive होगा यह मैंने logic बता दिया क्योंकि यह कैसे हमारे लिए यह loss है और कैसे हमारे लिए income है ना trade discount ना हमारे लिए income है ना loss है इसकी कोई entry नहीं होगी और trade discount minus करने के बाद जो amount आएगा उसी पर cash discount allowed करते हैं तो इसके लिए हमने यह question यह 10 ट्रांजेक्शन हमें लिखे हैं 2023 में फैब का ट्रांजेक्शन है आप जन्दी से देख लेते हैं फटा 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 एक question कर लेते हैं पर्चेस गूट्स इन cash of रुपीज of the list price of रुपीज 1 lakh at 10% trade discount यहनी कि हमने पर्चेस किया है list price जो है वो आपका है 1 lakh रुपे ओके सर लिस्ट प्राइस में से सबसे पहले क्या माइनस करते हैं trade discount क्या माइनस करते हैं trade discount सर कितना trade discount 10% है तो घटा दो जी कितना रुपे आया नब्बे हजार रुपे और यह हमने गूट्स खरीदा है ना तो इसी को कहते है है पर्चेजिंग प्राइस पीपी पर्चेजिंग प्राइस गूट्स है सर कैश में खरीदा है तो जर्रल इंटी क्या होब पर्चेस अकाउंट एक्सपेंस है ड्रेजिंग अमारे चाहँ पर्चेस अकाउन डैबिट टुट्वर्ट है आपका cash में payment की हो तो to cash Sir amount कौन सा होगा Sir amount होगा हमारा कौन सा होगा after trade discount Trade discount minus करने के बाद जो amount आएगा वो ही आपका या तो purchase price होगा या selling price होगा हम यहाँ खरीद रहें तो इसलिए purchasing price याद रखना purchase के सामने हमेशा या sales के सामने कौन सा amount आएगा trade discount minus करने के बाद तो कितना है 90,000 रुपी मैंने जैसे की बताया कि trade discount का कोई entry नहीं करना है हाँ Sir दूसरा बताओ इसी बात यहाँ पे date मैं लिख रहा हूँ date number 5 था और यह fab number 6 है आप पूरा fab लिख लेंगे मैं fab 6 की बात कर रहा हूँ sold goods in cash list price of purchase 40,000 रुट आप यहाँ पे बेचा गया है तो जो भी list price होगा list को पता है original price भी कहते क्या कहते है original price कितना रुपे सर 40,000 रुपे सर 40,000 रुपे का trade discount कितना परसन है 5% है तो बता दो सर 5% कितना होगा 2000 रुपे 38,000 यह क्या है आपका selling price जो की sales के सामने आएगा तो cash में बेचे समान तो क्या होगा cash account debit हो जाएगा 2 हमने समान को बेचा तो 2 sales account कितना रुपे आपका टे डिसकाउन याने की 38,000 सरे तो बहुत आसान लग रहा हाँ जी बहुत ही आसानी है अगला है fab 7 क्या है fab 7 तो fab 7 की entry क्या होगी fab 7 में देखते हैं क्या लिखा है purchase goods worth रुपे 60,000 and receive a cash discount of 8% यानि इस question में directly सीधा सीधा cash discount है यहाँ पे trade discount नहीं है तो कितने में goods का रही खरीदी हो sir goods हमने खरीदा है 60,000 रुपे का तो purchase account debit सीधा इसमें लिख दिया है कि purchase किया है 60,000 रुपे का समान तो 60,000 रुपे का debit हो जाएगा sir 222 हमने cash discount तो cash discount बताओ cash discount जितना जिसपे हमने खरीदा है न उसपे लगता है तो cash discount equal to कितना होगा sir इसमें कितना percent 8% तो 8% of 60,000 अब 60,000 का 8% अगर मैं calculate करूँ तो आपका आजाएगा 4,800 रुपे अब बताओ मैंने समान खरीदा तो discount आप 60,000 का समान खरीदा उसपे 8% का discount तो मुझे payment कम करना पढ़ेगा ज्यादा करना पढ़ रहा है 60 से कम करना पढ़ेगा ज्यादा सर कम करना पढ़ेगा सर कम करना पढ़ेगा तो तो फाइदा हो गया सर क्या हो गया फाइदा क्यूंकि मुझे discount मिल रहा है credit all income and gains तो 2 discount receive कितने का फाइदा हो गया सर discount receive हो गया मेरा 4,800 रुपे का कमाल है अब 60,000 में से 4,800 नहीं देना पढ़ेगा फाइदा है तो कितना देना पढ़ेगा मेरे जेब से कितना पैसा जा रहा है तो घटा के लिख दो 55,200 रुपे सर कमाल है यही था ना आपका फैब 7 का अगला है फैब 8 वर्थ रुपे 50,000 and allowed a cash discount अब सेम यह purchase का था यह sale का था तो यानि कि हाँ पर हम sale कर रहे है फैब फैब है आपका 8 तो फैब 8 में सामान बेचोगे तो discount तुमको देना पढ़ेगा या तुम्हें मिलेगा देना पढ़ेगा देना पढ़ेगा तो घाटा discount allowed at the time of sale discount allowed at the time of purchase discount receive तो discount receive पर मैंने यहां credit कर दिया न हाँ sir तो यहां cash में बेच रहा हूँ तो cash account debit हो जाएगा discount allowed debit हो जाएगा to sales account और sales कितने में किये हो sales जो है आपका 50,000 रपे का है तो 50,000 रपे का sales से लिख दो और discount यहां पर 50,000 रपे का कितना percent बोला है sir 50,000 रपे का 6% है तो इसका मतलब 3,000 रपे आगया इसका मतलब कितना पैसा आपको मिल जाएगा cash में 47,000 कामाल है न तो 47,000 का logic समझ में आगया न हाँ sir 50 वाले पर 3,000 का नुफसान क्यूंकि discount दे दिया तो 47,000 मिल जाएगा list 40,000 at 10% trade discount and 5% cash discount यहां पर दोनों है और goods cash में ख़िदा है तो दोनों discount होगा तो क्या करना है हमको यानि कि यहां पर हमको करना है list price देखना है क्या देखना है list price और list price कितना है दोस्तों फैब 9 का आपका 40,000 रपे तो सबसे पहले क्या minus होता है trade discount कितना percent है trade discount 10% है तो 10% मतलब कि 4000 घटा देंगे तो कितना बच जाएगा 36,000 रपे बच जाएगा अब 36,000 रपे जो आया है इसको कहते है purchasing price क्या कहते है इसको purchasing price pp minus cash discount cash discount कितने का 5% तो जितने में खरीदे नो उसका 5% तो 36,000 रपे जो होगा discount हम करेंगे तो पैसा जाएगा तो पैसा जाएगा तो cash में जाएगा तो to cash account और बताओ यहां पर discount को debit करें create करें तो logic समझ में आसीदा purchase के time में discount हमारे लिए फायदा होता है क्योंकि कम देना पड़ेगा और खरीदते समय जो है discount allowed loss है बस यह logic ध्यान में रखो यह खरीद रहे हैं तो फायदा ही होगा discount हमको मिलेगा तो यहां पर क्या हो जाएगा discount received account purchase के सामने कितना after trade discount याद रखना 36,000 रुपया 36,000 में से 1800 का discount हो गया तो आपको कितना मिल रहा है आपको मिल रहा है cash में 34,200 तो यह कमाल हो गया ना आप इसको note कर लीजिए उसके बाद हम बांकी के 5 और entry कर लेते हैं जल्दी से note करिए हाँ जी अब बांकी हमने 9 तक के देख लिया है ना अब 10 से लेकर 1,2,3,4,5 पांच और transaction है फटाफ़र देख लेते हैं तो क्या है FAB 12 हम बात कर रहे हैं FAB 9 तक हो गया 10 की तो FAB 10 में क्या है जरा देख लेते हैं परइस सोल गूट्स फॉर कैस अप्ता लिश्ट प्राइस इसमें आपका पचास हजार रपे है माइनस क्या करना है ट्रेट इसकाउंट कितना पर संट है 15 तो पचास हजार रपे का पंदरा परसंट आप 7,500 तो ये 42,500 हम बेच रहे इसको कहेंगे Sailing Price कितना क्या कहेंगे Sailing Price अब Sailing Price है तो इसमें Cash Discount कितना है Cash Discount Question में बोला है 3% कितना है 3% तो less कर दो Cash Discount तो कितना है 42,500 का 3% 1275 ठीक है ना घटाने पे जो आएगा आपका 42,500 में से तो आएगा 41,225 हाँ तो अब ये Entry कर डालो फटाफट कैसे करेंगे Sir Entry हम Entry ऐसे करेंगे कि बेचे हैं समान Cash में तो Cash आएगा तो Cash Account Debit आप बेचते समय हम Discount देते हैं ना तो Discount Allowed Account Debit हो जाएगा 2 Sales Account 42,500 कैश कितना आएगा 41,225 रुपे नुक्सान कितने का हो गया घाटा 1,275 कमाल है ना फैब 10 भी complete हो गया अगला है फैब 12 वोट्स टू डेविट 4 पिच 1,20,000 at 15% trade discount and 4% cash discount receive 60% amount by cash on the same day on the same day बोलूँ या फिर immediately बोलू मतलब एक ही ऐसा नहीं लिखा कि उसी समय immediately same day entry एक तरस भी कर सकते दूसरे मैं बता दे रहाँ तो ज़रा देखते हैं कि 1,20,000 पर लिस्ट प्राइस है क्या है यहाँ पे लिस्ट प्राइस जो है वो आपका कितना है लिस्ट प्राइस है आपका 1,20,000 पर लिखा इसमें से सबसे पहले माइनस क्या करते हैं ट्रेड इसकाउन और ट्रेड इसकाउन यहाँ पे भी आपका कितना है ट्रेड इसकाउन 15% है तो 1,20,000 का 15% 18,000 पर आएगा कितना आएगा 18,000 पर लिखा परसेंट जो है उसी समय मिल रहा है इसका मतलब बाकी उधार है मतलब की 60% जो है वो cash में है क्या है cash इसका मतलब 40% जो है credit में आग गया तो इसका मतलब 1,2,000 का 60% जो होगा वो 61,200 तो बाकी कितना रहे गया? बाकी आपका हो गया 40,800 अब बताओ ही जो cash discount है न चार परसेंट वो सिर्फ उसी पर मिलेगा जितना पैसा अभी cash में मिल रहा है जो उधार में वेशते उस पर cash discount allowed नहीं होता cash discount का मतलब ही हमने क्या सिखा तुरंद पैसा लेने के लिए तो फिर इसका मतलब क्या होगा यहाँ पर cash discount इस पे लगेगा इस पे लगेगा कितना परसेंट है cash discount 4% है तो मैं 61,200 का अगर मैं 4% निकालूँ तो 2448 मतलब 61,200 मैंसे अगर घटा दूँ तो 58,752 इतना हमारे जेब में पैसा आएगा समान बेचे हैं तो हम यहाँ कर लेते हैं 5 कितना 12 का तो पैसा आएगा तो cash account debit क्या cash account debit कितना cash आ रहा सर 58,752 सर कुछ घाटा भी हो गया क्योंकि हमको discount देना पड़ गया है हाँ तो discount allowed debit हो जाएगा कितना का discount दे दियो हो 2448 ओके तो इसका मतलब और बाकी उधार में बेचे हो कितना का सर 40,000 का किसको बेचे हो sold goods to debit किसको बेचे हो debit को तो debit आपका data हो गया ना तो data debit हो जाएगा सर कितना रेपे है data के सामने 40,800 ओके टू सेल्स अकाउंट टू सेल्स और सेल्स के सामने मैं क्या बताया था कि हमेशा जो selling price यह नहीं कि trade discount मानस करने के बाद जो आता हो मतलब कि 1,2,000 इसको पता एक और तरह से entry किया जा सकता था कि पहले मैं इसको खरीदने की entry कर दूँ क्या अब बेचने की entry कर दूँ तो बेचने की entry उधार में कर देता ऐसा देखिए मैं और करके बता रहा हूं डैविट कर देता डैविट कितना एक लाख 20,000 रपे टू सेल्स अकाउंट आएगा ये एक लाख 2,000 रपे एक लाख 2,000 रपे है ना हां सब तो ये एक लाख 2,000 रपे एक entry ये सीधा सीधा क्योंकि बोला है ना यहाँ पे पेमेंट जो है उन्दा सेम डे है ऐसा नहीं लिखा है कि इमिडेट ले उसी समय अब उसी समय नहीं हुआ तो एक entry तो हो जाएगा ना बेचने का तो बेचने का क्या होगा कि हमने बेचा है तो डैविट डैटर टू सेल अब जब डेटर से कितना पैसा मिल गया है 50% मिल गया तो मिलने का entry यहाँ पे क्या कर देंगे cash अकाउंट डैविट कितना cash मिल गया है 58,752 और discount allowed भी हो गया ना हाँ sir discount allowed भी हो गया कितना 2448 तो अब sales नहीं डैविट क्योंकि पैसा किस से मिला है डैविट से तो ये दोनों को merge करेंगे तो यही आएगा आप ऐसे भी कर सकते हो एक मैंने बेचने का कर दिया और उसी दिन शाम को मान के चलो सवेरे में आया था खरीदने तो मैंने सवेरे में बेच दिया था तो ये entry हो गया अब शाम को पैसा दे गया उसी दिन तो हमने ये entry कर दिया या तो यह दो एंट्री करो या यह सिंगल एंट्री करो आपकी मर्जी तो हमारा यह कंपलीट हो गया है अगला है आपका फैब 14 तो हम फैब 14 की बात कर लेते हैं फैब 14 में क्या बोला है पर्चेश्ट गूर्स फ्रों जॉन फोर रुपीच वन लाक फिप्टी थाउजन अट टेन परसेंट डिसकाउंट एट फाइब परसेंट कैश डिसकाउंट सिक्टी परसेंट अमाउंट पेड ओन दा सेम डे यहां भी सेम डे तो मैं उपर वाला मैं उपर वाला ये सिंगल एंट्री करूँगा ये वाला जो है मैं नहीं करके बताऊंगा ठीक है ना आपको लोजिक समझ में आ गया होगा तो फैब 14 का यहां पे भी सेम है क्या है लिस्ट प्राइस जो है वो कितना रुपे है एक लाक पचास या रुपे है ट्रेड डिसक कर रहे है सेम डे को तो मतलब 60% जो है वो कैश में है और बाकी जो 40% है on credit है ओके शरुपे में तो एक लाक पैंटिस अजार रपे का 60% एटी वन 1000 आईगा आप बाकी कितना रह जाएगा बाकी रह गया 54,000 यह किसमे है credit में सर हम खरीद रहें तो पैसा payment करना परेगा discount तो मैंने सोगा ना cash discount cash discount बताओ कितना percent है 5% है और cash discount किस पर मिलता है जो हम cash में खरीद रहें या बेच रहें तो 81,000 का 5% जो है 4,050 रुपे तो अगर मैं घटा दूँ तो कितना जाएगा 76,950 इतना रुपे मुझे पे करना है ये तो उधार होगे क्या ये ओन क्रेडिट आँ सर एंट्री कर लेते हैं फटा फट तो एंट्री क्या होगा पर्चेजेस अकाउंट डेबिट अब पर्चेजेस अकाउंट डेबिट 2, 2 क्या होगा सर सबसे पहले तो हमने उधार में खरीदा है सर किस से खरीदा है? जॉन से खरीदा है तो 2 जॉन, जॉन से कितना? 54,000 और पर्चेजेस के सामने हमेशा आप्टर ट्रेड डिस्काउंट कितना है? 1,35,000 अच्छा सर अब डिस्काउंट रिसीव हो गया है खरीदते समय डिस्काउंट रिसीव होता है न? हाँ सर कितना डिस्काउंट रिसीव हो गया? 4,050 रुपे तो पैसा इसका मतलब पेमेंट कितना करना पड़ेगा? आपके जेब से कितना पैसा जाएगा सर मेरे जेब से जाएगा 76,950 अच्छ अच्छ तो ऐसा है हो गया न कमान तो ये एंट्री भी हमारा हो गया अगला है फैब 17 गूर्ट्स परचेज़ फ्रोम मैंट लिश्ट प्राइब रुपीज 1 लाक at 10% trade discount and cash discount 5% on payment within the 10 days from the date of transactions full payment was made on 25th fact 2023 देखो 17 फरवरी को हमने goods खरीदा है मैंग से ठीक है ना 10% trade discount 5% cash discount और इसमें cash discount कब मिलेगा जब 10 दिन के अंदर में हम payment कर देंगे हम अगर 10 दिन के अंदर में payment within 10 days यानि कि 17 फरवरी है तो 10 दिन के इतना होता है 17 से 27 फैब यानि 27 फैब के बीच में अगर payment कर देता हूँ तो ही मुझे ये 5% का cash discount मिलेगा नहीं तो नहीं मिलेगा तो बताओ मैंने कब payment किया payment was made 25th यानि कि 10 दिन के अंदर में कर दिया हो ना हाँ सर 10 दिन के अंदर में तो हो गया तो इसका मतलब cash discount मिलेगा तो cash discount मिलेगा तो ये हम फैब की बात कर रहे है फैब 17 की entry कर रहे हैं खरीदे हैं तो यहाँ पर बताओ list price कितना है सर list price है एक लाक रुपे और एक लाक रुपे में trade discount है 10% तो घटा देंगे तो 10,000 रुपे घटा दिये कितना बचा 90,000 और पूरा payment 10 दिन के अंदर में मतलब पूरे amount पे cash discount मिल जाएगा cash discount का मतलब ही होता है तुरंत या जल्दी पैसा receive करने के लिए discount दिया जाने वाला discount ओके सर 5% 4,500 तो इसका मतलब कितना आएगा 85,500 ओके सर तो goods खड़ीते हैं तो guarantee हो जाएगा purchases account debit 2, 2, 2 purchase के सामने हमेशा after trade discount मतलब 90,000 रुपया अब cash discount हमारे लिए फायदा है तो फायदा को क्या करते हैं discount receive credit करते हैं कितने का फायदा है 4,500 रुपय और payment कितना करना पढ़ रहा जेब से payment करना पढ़ रहा है 85,500 तो दोस्तों इसका दो entry करना पढ़ेगा अलग-अलग date को मैं इसी date को ये entry discount बला नहीं कर सकता 17 फरवरी को तो मैं पूरा खरीदने का entry करूँगा 90,000 रुपय का किस से खरीदा हूँ goods purchase from bank तो 2 bank हो जाएगा यहाँ पे कितना रुपय? 90,000 रुपय और दूसरी entry होगी कब fab 25 को fab 25 को मुझे पैसा देना पड़ेगा किसको देना पड़ेगा? मैं को तो मैं यहाँ पे क्या हो जाएगा? debit हो जाएगा क्योंकि receiver है तो मैं क debit हो जाएगा मैं को मुझे कितने रुपय देना है? 90,000 रुपय और मैं ने मुझे कितना discount दे दिया? सर मैंग ने discount दे दिया आपको 4500 तो इसका मतलब मैंग को मैं कितना पैसा दूँँगा सर मैंग को आप दोगे 85500 कमाल है न ये दोनों entry कमाई नहीं कर सकते क्योंद ये अलग अलग date है याद रखना और last है goods sold to Navia 60,000 at 10% trade discount and 10% cash discount as per the terms of condition terms and condition cash discount is allowed only if the payment is made within next 10 days from the date of sale Navia paid the full amount on 1st April 2023 यहाँ पे भी वो ऐसे ही है यहाँ समान बेचा है नाविया को 60,000 रपे का और 10% trade discount है और 10% cash discount भी दिया मैंने और बोला गया है कि cash discount 10% जो है किस condition पे दिया गया है अगर वो payment कर देता है 10 दिन के अंदर में 10 दिन के अंदर में payment कर देगा तो cash discount जो 10% है वो दिया जाएगा नहीं तो नहीं तो बताओ Navia ने full payment कब किया 1 April 2023 को और हमने बेचा किया है 19 फरवरी तो 19 फरवरी से 10 दिन के अंदर में payment किया नहीं किया तो नहीं किया तो क्या cash discount दिया जाएगा नहीं दिया जाएगा तो नहीं दिया जाएगा हटाओ खेल खत्म तो इसका मतलब यहाँ पे सिर्फ वो 20 February 19 यह entry ऐसे बाद में होगा February 19 का पहले entry करना था कोई नहीं आप बाद में कर लेंगा ठीक है न क्योंकि हम date wise करते है न तो date wise करते है तो 25 February से पहले 19 February आएगा न हाँ सर तो इसका मतलब यह बाद में करेंगे पहले 19 February का मैंने बता दिया आपको date के हिसाब से आप कर लें न तो 19 February को क्या हो रहा है कि list price कितना है सर list price तो 60,000 पे है और trade discount कितना है trade discount तो 10% तो कितना घटा देंगे 6,000 पे तो मतलब 54,000 और यह 54,000 के आगे selling price cash discount का कोई entry नहीं होगा क्योंकि उसको दिया ही नहीं जाएगा क्योंकि तॉंसन condition जो था वो fulfill नहीं किया तो सीधा सीधा समान बेचने का तो अभी इस डेट को उधार माना जाएगा न क्योंकि 19 फरिवरी को पैसा मिला क्या नहीं मिला तो नाववया receiver है तो नाववया debit हो जाएगी 2 हमने sell किया है न हाँ सर बस इतना सा entry हाँ सर बस इतना सा ही entry है 54,000 पता ही है Trade Discount का तो कोई entry होता ही नहीं है घाल है आज की class में हमने Trade Discount और Cash Discount का मतलब भी समझ लिया और Trade Discount और Cash Discount की entry किस तरह से करी जाती है समान खरीदने और बेचने पे वो भी हमने सीख लिया है अगले lecture में हम सीखेंगे कि अगर हमने उधार में आज बेचा या उधार में खरीदा तो payment future में किया जाता है तो full settlement का case है discount allowed discount receive इससे और little हमने तो at the time of purchase sale हो गया अब at the time of payment at the time of payment की क्या entry होती है उस तरह में किस तरह से discount दिया जाता है वो हम अगले lecture में देखेंगे तो इसी के साथ आज की मुलाकात हम यहीं समाप करते हैं thank you so much